Hello guys, welcome back to my channel smart study. Guys, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर थ्री करेंगे, जो कि क्लास सेवेंथ की है और सब्जेक्ट है साइंस। ये वर्कशीट 16 अप्रैल 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet, other mode of nutrition in plant. Like human and animals, some plant dependent on food produced by the other plants are known heterotrophs and they use the heterotrophic mode of nutrition. Last worksheet में हमने देखा था कि प्लांट्स, ग्रीन प्लांट्स क्या करते हैं, अपना फूड खुद बनाते हैं, जिन्हें हम ऑटोट्रॉप्स कहते हैं। इसके अलावा ह्यूमन और एनिमल्स क्या करते हैं, अपने फूड के लिए दूसरे एनिमल्स पर या दूसरे प्लांट्स पर डिपेंडेंट होते हैं। ह्यूमन और एनिमल क्या होते हैं, अपने फूड के लिए दूसरों पर डिपेंडेंट होते हैं। इस, इसको हम क्या कहते हैं, हिट्रोट्रोपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। इसको क्या कहा जाता है, हिट्रोट्रोपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। इसी तरह देखो क्या कहा गया है कि कुछ ह्यूमन, सॉरी ह्यूमन और लाइक की तरह कुछ प्लांट्स भी ऐसे हैं, कुछ प्लांट्स भी ऐसे होते हैं जो अपने फूड के लिए दूसरों पर, दूसरे प्लांट्स पर डिपेंडेंट होते हैं। इसे हम क्या कहते हैं, हिट्रोट्रॉप्स। और इस प्रोसेस को सेम वही हिट्रोट्रोपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। अब आपको सुनकर हैरानी होगी कि प्लांट्स भी, बिल्कुल प्लांट्स भी अपने फूड के लिए, कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जो अपने फूड के लिए दूसरों पर डिपेंडेंट होते हैं। अब देखो हमने लास्ट में क्या पढ़ा था लास्ट वर्कशीट में कि प्लांट्स क्या करते हैं, प्लांट्स के पास क्या होता है, क्लोरोफिल होता है, जो सनलाइट की प्रेजेंट में क्या करते हैं, प्लांट अपना फूड खुद बनाते हैं। तो कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनके पास में क्लोरोफिल नहीं होता। जब इनके पास में क्लोरोफिल नहीं होता तो अपना फूड नहीं बना पाते और अपना फूड खुद नहीं बना पाते, इसलिए दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। तो देखो क्या लिखा गया, look at the picture, this is a plant called cuscuta या अमरबेल। इसे क्या कहा जाता है, कुस्काटा या अमरबेल। It does not have chlorophyll, इसके पास में क्लोरोफिल नहीं होता। And it take readymade food from the plant on which it climbing, और जिसके ऊपर ये क्लाइंब करता है उसी से रेडीमेड फूड, बना हुआ फूड बस अब्जॉर्ब करता है। The plant on which it climb is called host. जिस प्लांट के ये ऊपर होता है उसे हम होस्ट प्लांट कहते हैं। देखो यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, ये येलो कलर का जो पोर्शन है ये क्या है, कुस्काटा या अमरबेल। और ये जो ग्रीन कलर का दिखाई दे रहा है ये एक्चुअल में प्लांट है। इसे हम क्या कहते हैं, जो दूसरों को अपने ऊपर क्या करते हैं, क्लाइंब करने देता है या दूसरों को पोषण दे रहा है, दूसरों को फूड दे रहा है, उसे हम होस्ट कहते हैं। और जो प्लांट दूसरे के ऊपर, अ, रह रहा है, लाइफ कर रहा है दूसरे के ऊपर, तो उसे हम पैरासाइट कहते हैं। तो कुस्काटा क्या है, एक पैरासाइट है। और ये प्लांट जो ग्रीन प्लांट है ये कैसा हो जाएगा, ये सिर्फ फूड दे रहा है, ये होस्ट हो जाएगा। ध्यान से समझो, पैरासाइट हम किसे कहते हैं कि जो दूसरों के ऊपर लिव करता है, दूसरों के ऊपर रहता है, वहाँ से अपना खाना लेता है, फूड लेता है, तो उसे हम कहते हैं पैरासाइट। तो कुस्काटा क्या हो गया, पैरासाइट। और जो दूसरों को फूड दे रहा है, अपने ऊपर सर्वाइव करने दे रहा है, तो उसे हम कहेंगे होस्ट। ठीक है, आगे देखिए क्या लिखा है, have you seen a hare और hare to plant that can eat animals. क्या ऐसा सुना है कि जो प्लांट है वो एनिमल को ईट करते हैं? ये तो हमने सुन रखा है कि जो एनिमल है वो प्लांट को ईट करते हैं। क्या ऐसा सुना है कि प्लांट भी एनिमल को ईट करते हैं?
There are few plants which can trap insect and digest them. Such plant may be green और सम अदर कलर्स। कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जो इंसेक्ट को ईट करते हैं, वो ग्रीन कलर के भी हो सकते हैं या अलग कलर के भी हो सकते हैं। अब एक्चुअली होता क्या है, लीफ की मॉडिफिकेशन होती है। लीफ क्या होती है, थोड़ी शेप में चेंज हो जाती है। यहाँ पे दो प्लांट दिए गए हैं, पिक्चर प्लांट और Venus fly trap plant. Leaf क्या होती है, इनकी मॉडिफाई हो जाती है और इनमें इस तरह से हेयर लाइक स्ट्रक्चर, हेयर होते हैं, स्मॉल हेयर होते हैं। जब भी कोई इंसेक्ट उड़ता हुआ इनके पास आता है तो सबसे पहले तो ये जो इसका लीफ का ये जो पोर्शन है ना, ये जो जिसने लिड बनाया हुआ है ये बंद हो जाता है। उसके बाद इसके अंदर कुछ एंजाइम्स होते हैं, डाइजेस्टिव जूस होता है जो क्या करता है, उस इंसेक्ट को ईट कर देता है, जो उसको डाइजेस्ट कर देता है। अब हम ध्यान से समझते हैं क्या लिखा गया। Look at the picture whose pitcher plant like jug like structure is modified part of the leaf. ये जो जग लाइक स्ट्रक्चर है ये क्या है, लीफ का ही मॉडिफिकेशन है। ये लीफ का जैसे रूपांतरित चेंज, लीफ की स्ट्रक्चर चेंज हो गई ये समझो। Shows in the picture the apex of the leaf form is a lid. जो लीफ का ऊपर वाला पार्ट है वो क्या बन जाता है, लिड लाइक स्ट्रक्चर बन जाती है, ढक्कन की जैसे स्ट्रक्चर बन जाती है। Which can open and close to the mouth of the pitcher. जो क्या करता है, जो पिक्चर प्लांट है जो उसका माउथ का करेगा, ओपन कर देगा और क्लोज कर देगा। Inside the pitcher there are hair which are directly downwards. यहाँ पे क्या होते हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो डायरेक्टली क्या होते हैं, डाउनवर्ड्स होते हैं, नीचे की तरफ होते हैं। When an insect land in the pitcher, जब कोई इंसेक्ट इसके अंदर एंटर करता है, द लिड क्लोज, लिड क्या हो जाती है, क्लोज हो जाती है, and trap insect get entangle into the hair. और वो जो इंसेक्ट है वो इनके हेयर में क्या हो जाता है, अटक जाता है, फंस जाता है। Hence the insect can not move out, और जो इंसेक्ट है वो बाहर नहीं निकल सकता। The insect is digest by the digestive juice. अभी यहाँ पे क्या होता है, डाइजेस्टिव जूस होता है जिसकी वजह से जो इंसेक्ट है वो क्या कर लिया जाता है, डाइजेस्ट कर लिया जाता है। ठीक है, उसके बाद देखो क्या कहा गया है, its nutrient are absorb by the pitcher plant. और उसका जितना भी न्यूट्रिएंट निकलता है वो पिक्चर प्लांट एब्जॉर्ब कर लेता है। Such insect eating plant are called insectivorous plant. इन्हें क्या कहा जाता है, insectivorous plant. Pitcher plant example है pitcher plant and Venus fly trap plant. देखो बहुत आसानी से समझाया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये पैराग्राफ, इसे अच्छे से समझिए। अब क्वेश्चन आता है कि ये प्लांट ऐसा करते क्यों हैं, तो देखिए इसके लिए क्यों करते हैं ये plant. These plant dependent on insect because they do not get all requirement nutrient from the soil. ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि इन्हें सोइल से सारा न्यूट्रिएंट जो इंपॉर्टेंट या रिक्वायरमेंट जिन न्यूट्रिएंट्स की होती है वो नहीं मिलते, इसीलिए ये क्या करते हैं, इंसेक्ट को ईट करते हैं और वहाँ से अपना न्यूट्रिएंट लेते हैं। तो बहुत इंटरेस्टिंग वर्कशीट है। अब इसके फटाफट क्वेश्चन करते हैं हम। Write the name of the parasitic plant which yellow cylinder and branched stem. बताओ कौन सा होगा, क्यूस्काटा और अमरबेल हम लिख देंगे। फर्स्ट का आंसर क्यूस्काटा लिख दीजिए या अमरबेल लिख दीजिए।
सेकंड देखते हैं, सेकंड आंसर क्या है। Write some example of insectivorous plant. Insectivorous plant के एग्जाम्पल बचाने हैं आपको, कौन कौन से अभी हम अच्छे से पढ़ चुके हैं, pitcher plant and Venus fly trap plant. तो ये हो जाएगा answer number 2। Question number 3, why do insectivorous plant eat insect? क्यों इंसेक्ट को ईट करते हैं? यहाँ से आ जाएगा answer number 3। These plant dependent on insect because they do not get all requirement nutrient from the soil, क्योंकि उन्हें सॉइल से पूरे न्यूट्रिएंट नहीं मिलते हैं, इसीलिए वो इंसेक्ट को ईट करते हैं। Question number 4, which type of mode of nutrition is used by parasitic plant and insectivorous plant? किस तरह का न्यूट्रिशन यूज करते हैं ये सोचकर बताइए, किस तरह का न्यूट्रिशन यूज करते हैं। तो ये आ जाएगा हेटेरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, ये हो जाएगा आंसर नंबर 4। तो आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और मेरे चैनल के साथ बने रहिए। Thank you.